पुण्यात्माओं इस अमर कथा में अरुचि ना करना। असंख्यों युगों के बाद तुम्हारा बिल्ली के बागों छीका टूटा है, ये इसको छक छक कर खा लो और कल्याण करा लो।
आपने यहां आए हो तो लाभ प्राप्त करो मालिक का। ऐसा लाभ दे देगा आप सोच भी नहीं सकते, आप चक्कर में पड़ जाओगे क्या परमात्मा सचमुच ऐसे सुख दिया करता है। सुना करते थे लेकिन आप यहां देखा करोगे, आप यहां महसूस करोगे। केवल यही मांगो कि परमात्मा चरणों में रखना, हे गुरुजी चरणों में रखना, दूर ना करना। क्योंकि जब हम चरणों में रहेंगे तो फिर परमात्मा कौन सा बालक है, अनजान है, उसने हमारी प्रॉब्लम का पता को नहीं, वो तो अंतर्यामी है। हमारी प्रॉब्लम हमें नहीं पता, उसको पता है। और जो सच्चे दिल से अनन्य मन से पतिभर्ता पद पर आके भक्ति करते हैं, पतिभर्ता पद का अर्थ है कि किसी और इष्ट की पूजा नहीं करे, केवल अपने कबीर परमात्मा की, नथिंग एल्स। तो ऐसे पतिभर्ता स्त्री की कहते हैं जो जब ऐसी मदद करता है परमात्मा, पतिभर्ता जमीन पर जो जो धर है पाओ और समरस झाड़ू देते है, कहीं ना कांटा लग जावे। जैसे पतिभर्ता यानी एक इष्ट पर आश्रित और सभी उपासनाएं छोड़कर सच्चे दिल से गुरु मर्यादा में चलती हुई जो आत्मा पुण्य आत्मा है, वो पतिभर्ता परमात्मा के प्रति है। और फिर अपने जीवन रूपी सफर में वो जितने भी कदम रखती है, परमात्मा उस पाप रूपी कांटों को आगे आगे बुहारता चलते हैं, झाड़ू देते हैं, कहीं मेरी प्यारी आत्मा को कांटा ना लग जा, यानी कोई कर्म दुख ना दे जावे। पतिभर्ता जमी पर जो जो धर है पाओ और समर्थ झाड़ू देते है, कहीं ना कांटा लग जाए। तो पुणात्मा हमने परमात्मा से इतना लाभ लेने के लिए इस योग्य बनना पड़ेगा ताकि वो हमारी नो देख केयर टेक करे। जब तक हम इतने योग्य नहीं होंगे, ठीक है, वर्क डन आपको मिलता ही रहेगा। अब प्रसंग चल रहा है कि गुरु गोविंद दोनों खड़े और किसके लागू पाए, बलिहारी गुरु अपना गोविंद दिया मिलाए। इसी प्रकार आप जी ने गुरुदेव को भगवान मानकर चलना होगा, क्योंकि जैसा भी आप यहां रिहर्सल कर रहे हो, जैसा भी व्यवहार, जैसी भी सोच आपकी इस दास के प्रति है, वो आपकी सोच आखिरी तक बनी रहेगी। जब आप संसार त्याग कर जाओगे आगे परमात्मा त्रिकुटी के ऊपर आपको इस दास के रूप में मिलेगा और वहां वो परमात्मा आपकी सद्भावना, आपका शिष्टाचार, आपके अंदर के विचार के आप कैसी भावना इस दास के प्रति रखते हो, तो वहां आपके हृदय की अंतर्यामी परमात्मा वहां आपकी फिर परीक्षा होती है, लेगा। तो इसलिए आप जी ने परमात्मा के आदेश अनुसार गुरु जी को परमात्मा मानना चाहिए। गुरु परमात्मा नहीं है, लेकिन आप जी ने उनको भगवान मानना पड़ेगा यदि ये प्रश्न हल करना है तो, नहीं तो हो ही नहीं सकता। ये नियम है। परमेश्वर कबीर जी कहते हैं, मम संत मुझे ही जान मेरा ही स्वरूपम। मेरे संत को, मेरे प्रतिनिधि को मुझे ही जान, वो मेरा ही स्वरूप समझ लेना। तो पुण्यात्मा, जैसे आपके सामने भगवान आ जावे, परमात्मा आवे, तो आपका कैसा व्यवहार होगा? ठीक है, कोई निर्धन है वो माया मांगेगा, निसंतान संतान ही मांगेगा, जैसे आपकी रिहर्सल चल रही है। लेकिन आपको वास्तव में ये पता हो ये भगवान है, आप आपके हृदय मान ले, तो फिर आपका कैसा व्यवहार होगा? अरे सामने भगवान खड़ा और आप कैसे बोलोगे, कैसे विचार करोगे, कैसे उनके प्रति भावना रखोगे? उनको अंतर्यामी जान के आप मन में सोच भी गलत नहीं ला सकते और लेनी भी नहीं चाहिए। और न ही गुरु जी के सामने यानी प्रभु के सामने झूठ बोलना चाहिए, क्योंकि फिर सारे फाउल पॉइंट है। अब गुरु जी के सामने आप झूठ के बोलोगे, कहते कोई गुट्टी ला गया बीच में, नाम टूट गया, और नहीं बताओगे तो आपका नाम खंड है, लाभ हो को नहीं, कनेक्शन कट चुका है ऑटोमेटिक। तो यह झूठ बोल के भी के आपने फिर फायदा हुआ, लाभ हुआ, हानि हुई, बल्कि लाभ नहीं हुआ। और भी कोई माता धो के आया को कोई और किसी भी कारण से नाम खंड हो जाता तुरंत बताना चाहिए। ठीक है, ये दास क्या करेगा, थोड़ा बहुत धमकावेगा, करड़ा करूंगा, भाई गलती है, खबरदार जैसे आपने नियम भंग किए हैं, तो आपका नाम फिर शुद्ध कर दिया जाएगा, री उपदेश दिया जाएगा, नहीं तो आपका कामयाबी नहीं मिलेगी आपको। लेकिन बार बार यह हैबिचुअल नहीं होना चाहिए।
अगले नाम तो मैं ले जाएगा। इसका कोई समय होता है, इसकी लिमिट होती है, कितनी बार किन परिस्थितियों में आपने से खंड हुआ, फिर वो नाम आप चाहे 20 बार दे दियो, काम करना बंद कर देगा। तो इसलिए हमने बहुत डर के, जैसे माता गर्भ को रख यत्न बना और ठेस लगे तो छन हुआ तेरी ऐसे भक्ति जा। किसी बहन बेटी को काफी समय के उपरांत गर्भ रहा हो, फिर वो जाने है उस बच्चे की, उस गर्भ की वो कितनी चिंता करती है। रात में भी करवट लेते समय भी एकदम आंखें खुल जाती है तो देखती है कहीं मेरे बच्चे पर दाब तो नहीं आएगी, कहीं बच्चा मेरा खराब तो नहीं हो जा। ऊंचे नीचे पर पैर टेकते समय भी वो कई बार सोचती है। तो पुण्यात्माओं, ऐसे ही ये भक्ति रूपी गर्भ को आपने ऐसे यत्न बनाकर बचा कर रखना पड़ेगा, फिर ये अनमोल लाल आपको मिलेगा। जैसे माता गर्भ को राखे यत्न बनाए और ठेस लगे तो क्षीण हो जाए, तेरी ऐसे भक्ति नसाए। तो हमने अपने इस लाल भक्ति रूपी गर्भ को बहुत सुरक्षित रखना है। ये बकवाद करने की बात नहीं है, ये मजाक की बातें नहीं है, इनको हृदय में धरना पड़ेगा कि हम क्या करने आए हैं, किस उद्देश्य से हमने उपदेश लिया है। ठीक है, शुरू प्रारंभ में हम आते हैं कोई दुख निवारण के लिए, वो भी होगा क्योंकि भगवान सारे काम करेगा। और फिर कुछ दिनों में आपको ज्ञान हो जाएगा, फिर आप कुछ नहीं मांगोगे, केवल यही मांगोगे परमात्मा चरणों में रखना, हे गुरुजी चरणों में रखना, दूर ना करना। क्योंकि जब हम चरणों में रहेंगे तो फिर परमात्मा कौन सा बालक है, अनजान है, उसने हमारी प्रॉब्लम का पता को नहीं, वो तो अंतर्यामी है, हमारी प्रॉब्लम हमें नहीं पता, उसको पता है। और जो सच्चे दिल से अनन्य मन से पतिभर्ता पद पर आके भक्ति करते हैं, पतिभर्ता पद का अर्थ है कि किसी और इष्ट की पूजा नहीं करे, केवल अपने कबीर परमात्मा की, नथिंग एल्स। तो ऐसे पतिभर्ता स्त्री की कहते हैं जो जब ऐसी मदद करता है परमात्मा, पतिभर्ता जमीन पर जो जो धर है पाँव और समरस झाड़ू देते है, कहीं ना कांटा लग जावे। जैसे पतिभर्ता यानी एक इष्ट पर आश्रित और सभी उपासनाएं छोड़कर सच्चे दिल से गुरु मर्यादा में चलती हुई जो आत्मा पुण्य आत्मा है, वो पतिभर्ता परमात्मा के प्रति है। और फिर अपने जीवन रूपी सफर में वो जितने भी कदम रखती है, परमात्मा उस पाप रूपी कांटों को आगे आगे बुहारता चलते हैं, झाड़ू देते हैं, कहीं मेरी प्यारी आत्मा को कांटा ना लग जा, यानी कोई कर्म दुख ना दे जावे। पतिभर्ता जमी पर जो जो धर है पाँव और समर्थ झाड़ू देते है, कहीं ना कांटा लग जाए।
तो पुणात्मा, हमने परमात्मा से इतना लाभ लेने के लिए इस योग्य बनना पड़ेगा ताकि वो हमारी न्यू देख केयर टेक करे। जब तक हम इतने योग्य नहीं होंगे, ठीक है, वर्क डन आपको मिलता ही रहेगा। अब प्रसंग चल रहा है कि गुरु गोविंद दोनों खड़े और किसके लागू पाए, बलिहारी गुरु अपना गोविंद दिया मिलाए। और कहते हैं कबीर हरि जय रूठ जा तो गुरु की शरण जाए, और कहे कबीर गुरु रूठ गया था ना हर नहीं करे सहाय। अब जैसे जिस प्राणी के पुण्य अक्षीण हो जाते हैं, जब तक पुण्य रहते हैं तब तक तो प्रत्येक प्राणी सुखी नजर आता है। घर में भी, व्यवसाय में भी, बाल बच्चे भी ठीक हो जाते हैं, शादी ब्याह भी हो जाता है। और फिर जब पाप कर्मों का दौर प्रारंभ होता है, क्योंकि ये मिश्रण कर रखा है काल भगवान ने, हमारा प्रारब्ध बना रखा है, तो हमारे संचित पुण्य और पापों में से जो डिपॉजिट हैं जन्म जन्मांतर के, उनमें से एवरेज रेशो से निकाल के अब आपका प्रारब्ध बना रखे है, उसमें पाप भी मिला रखे हैं और पुण्य भी। पुण्य से सुख होता जा रहा है, फिर पुण्य वाला बैटरी आपकी डिस्चार्ज होगी, वो खाता खत्म होया, अब पाप वाला शुरू हो गया, आपत्ति पर आपत्ति, आपत्ति पर आपत्ति आप पर प्रारंभ होगी। और जब तक आप आन उपासना भी करते थे, किसी नकली गुरु की शरण में भी थे, तो भी आपके घर में सुख होता जा रहा था। आप ये सोच रहे थे हमारे सतगुरु जी की दया से सब कुछ हो रहा है, और फिर उसी सतगुरु जी की शरण में रहते रहते सारी बिरान माटी होगी, फिर कहाँ गया वो सतगुरु जी? इंप्रूव होना चाहिए था, वो तो आप तो बिल्कुल गिरावट में आ गए। तो पुण्य समाप्त हो गए, पाप शुरू हो गए। जब इंसान कोई घड़ा दुखी हो जाता है तो वो क्या कहता है, भाई मेरा राम रूस गया, मेरा भगवान रुष्ट हो गया, मेरा भगवान रूस गया, मेरे ऊपर आपत्तियां आ गई। और जो सुखी नजर आता है उसको आम आदमी का आग्रह है, इस पर भगवान राजी हो रहा है, इसका परमात्मा राजी है, इसके घने अच्छे कर्म हैं। तो परमेश्वर क्या बताना चाहते हैं कि जैसे आपके पुण्य समाप्त हो गए, अब जैसे कोई व्यक्ति एक नल पर से घड़ा भर ले गया पानी का और कहीं दूर जाकर के कार्य कर रहा है, खेत में या मजदूरी, किसान का काम या जैसा भी, या अपने घर पे ले आया, जब तक वो जल है उस घड़े में तो कोई प्रॉब्लम नहीं, और जब घड़े का जल समाप्त हो जाता, समस्या आ जाती है और प्यासे मर जाते हैं। तो कहाँ जाते हैं? फिर हैंडपंप के पास जाते हैं और उसकी करके पूजा यानी सेवा करके हैंडपंप से फिर भर लेते हैं। तो यहाँ परमात्मा कहते हैं कि जैसे वो जल है वो तो मान लो भगवान, क्योंकि जल से प्यास बुझी, आनंद हुआ, सुख हुआ। और नल का समझ लो गुरु, क्योंकि गुरु बिना भगवान मिला को नहीं, ये नियम है। तो हैंड पंप ने तो गुरु मानो और मटके के जल को भगवान मान लो, वो आपके पुण्य है। तो आपके जब पुण्य समाप्त हो गए, आपके मटके का जल समाप्त हो गया, तो कहाँ जाओगे? हैंड पंप के पास जाओ, उसकी सेवा करो, मोमेंट दो उस हथली को और फिर भर ले आओ। और जो हैंड पंप खराब कर दिया आपने, फिर जल ना मिला आपको। तो यहां क्या बताना चाहते हैं, गुरु गोविंद दोनों खड़े और किसके लागू पाए। एक तरफ हैंडपंप है, दूसरी तरफ एक मटके में जल है। तो कहते हैं किसको अधिक आदर करूं? एक तरफ भगवान खड़ा है मान लीजिए, एक तरफ गुरुजी हैं, तो किसको प्राथमिकता दूं? परमात्मा उत्तर भी दे रहे हैं कि बलिहारी गुरु आपना जिन गोविंद दियो मिलाए। फिर क्या बताते हैं, कबीर हरि जय रूठ जा, यानी तुम्हारा राम रूस गया, आपत्तियां शुरू होगी, वो घड़े का जल समाप्त हो गया। तो गुरु की शरण में जा, यानी पूर्ण संत के पास शरण में पहुंच और कह कबीर गुरु रूठ गए तो हर ना करे सहाय। आपने गुरुजी के प्रति ही कोई दुर्भावना पैदा कर ली, कोई उसमें दोष देख लिया अपनी ही सोच अनुसार, या कोई यहाँ अपने मर्यादा भंग कर दी, तो उससे गुरु रुष्ट हो जाता है। जैसे इस दास को जब पता चलता है कि ये व्यक्ति यहाँ आ भी रहा है और कहता मैं नाम भी ले रखा है और ये बीड़ी भी पीवे, गुट्टी भी लगा जाता है कभी कभी, तो तब मैं रुष्ट होता है, ये दास रुष्ट होता है, दुख होता है मुझे कि कोई फायदा नहीं इसके यहाँ आने का। और दो चार और बिगाड़ेगा कि देखियो भी बीड़ी पीवा है वहां रामपाल का शिष्य होकर के, तो इससे दास घना दुखी होता है। उस व्यक्ति को चाहिए अपनी गलती स्वीकार करे, दोबारा उपदेश ले ले, शुद्ध करा ले अपने उपदेश को और भविष्य में नहीं पीवे, अपना कल्याण करवा ले। तो इससे दास दुखी होता है। कोई आन उपासना कर लेता है तो भी दास दुखी होता है कि नहीं, आप पतिव्रता पद पर नहीं रहे, भगवान आपको मदद करेगा नहीं। फिर लाभ क्या होगा यहाँ धक्के खान का, यहाँ आने का कोई लाभ आपको नहीं प्राप्त होगा। आपने यहाँ आए हो तो लाभ प्राप्त करो मालिक का।
ऐसा लाभ दे देगा आप सोच भी नहीं सकते। आप चक्कर में पड़ जाओगे, क्या परमात्मा सचमुच ऐसे सुख दिया करता है? सुना करते थे, लेकिन आप यहां देखा करोगे, आप यहां महसूस करोगे।
और अधिक जानकारी व Sant Rampal Ji Maharaj जी से निःशुल्क नाम दीक्षा प्राप्त करने के लिए संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं 8222880541, 8222880542। आप नीचे स्क्रीन पर दिए गए हमारे अन्य नंबरों पर भी संपर्क कर सकते हैं। विजिट करें हमारी वेबसाइट पर। हमारी वेबसाइट है www.jagatgururampalji.org।